हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to upload Outlook email attachments to OneDrive automatically. तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 मतलब Outlook और OneDrive के बीच में कनेक्शन बिल्ड कर सकते हैं कि जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 में कोई नया मेल आपको रिसीव होगा वो भी attachment के साथ, तो अपने आप ही attachment वाली फाइल जाके अपलोड हो जाएगी OneDrive पे, ताकि आप अपनी सारी फाइल का वहां पे एक बैकअप रख सकें। अब ये पूरी प्रोसेस हम automate कर देंगे Pabbly Connect की मदद से ऑफिस 365 और OneDrive के बीच में कनेक्शन एक इंटीग्रेशन बना के। इसमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी ऑफिस 365। इसमें जैसे कोई नया मेल आपको रिसीव होगा attachment के साथ, तो ऑटोमेटिकली हमारी एक्शन एप्लीकेशन मतलब OneDrive में वो सेम फाइल जाके हो जाएगी अपलोड। तो आप कैसे बना सकते हो इस पूरे automation को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो चलिए बनाते हैं कैसा automation माइक्रोसॉफ्ट Outlook और OneDrive के बीच में कि जैसे माइक्रोसॉफ्ट Outlook पे कोई नया मेल आपको attachment के साथ रिसीव होगा तो ऑटोमेटिकली वो जो attachment वाली फाइल है वो जाके अपलोड हो जाएगी OneDrive के एक पर्टिकुलर फोल्डर में, ताकि आप अपने सारे ईमेल attachment का एक बैकअप रख सके OneDrive में और बाद में अपने डेटा को अच्छे से एनालाइज भी कर पाएँ। अब ये पूरी प्रोसेस हम automate करेंगे Pabbly Connect की मदद से माइक्रोसॉफ्ट Outlook और OneDrive के बीच में कनेक्शन एक इंटीग्रेशन बना के। चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग software है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट integrate कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसे automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन हो गई है Pabbly की ये पांच मिनट एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब हमारे सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे क्रिएट वर्कफ्लो पे और एक नया वर्कफ्लो हमको यहाँ पे बनाना है। जैसे क्रिएट वर्कफ्लो पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूं upload Outlook email attachments to OneDrive automatically. आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद चूज करना आपको पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया वर्कफ्लो बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा automation आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनके डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है when this happens, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है do this, मतलब ऐसा कर दो। अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए आपको जानना होगा कि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब आज हम क्या करना चाहते हैं। तो देखिए, आज मैं चाहता हूं कि जब भी Outlook पे कोई नया मेल मेरे को रिसीव हो तो जो attachment फाइल मेरे को उस मेल में रिसीव हो रही है वही सेम attachment फाइल मैं अपलोड करना चाहता हूं OneDrive पे, ताकि सारी फाइल्स का मैं एक बैकअप रख सकूं जो भी मेरे को मेल में रिसीव हो रही है।
तो देखिए जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होनी चाहिए माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक। जैसे ही इसमें कोई नया मेल आए इंस्टेंटली हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर हो और attachment वाली फाइल कहां जाके अपलोड हो जाए, OneDrive पे। तो एक्शन एप्लीकेशन हमारी क्या होगी, OneDrive पर। क्योंकि आउटलुक पे हमको attachment मिल रहा है इसलिए हम जो ट्रिगर एप्लीकेशन है वो चूज करेंगे Pabbly का एक फीचर जिसको हम कहते हैं ईमेल पार्सर। ईमेल पार्सर की मदद से क्या होगा, जो भी मेल हमको रिसीव हो रहा है उसका डेटा एक्सट्रैक्ट हो जाएगा और जो attachment वाली फाइल है वो हम अपलोड कर देंगे OneDrive पे जाके। तो देखिए ईमेल पार्सर की मदद से ये भी हमको मिलेगा कि जैसे ही आउटलुक पे कोई नया मेल यहाँ पे आपको रिसीव होगा तो इंस्टेंटली वो मेल फॉरवर्ड हो जाएगा Pabbly Connect के पास इस ईमेल पार्सर की मदद से। तो देखिए ये है हमारा एड्रेस, ये एड्रेस हमको कॉपी करना है और इसके बाद हमको फॉलो करने हैं ये सारे इंस्ट्रक्शंस। इसका मतलब जाना है हमको आउटलुक के अकाउंट पे और जो एड्रेस हमको मिला है ये हमको सेटअप करना है। अब जैसे ही आउटलुक पे कोई नया मेल आपको रिसीव होगा इंस्टेंटली वो मेल की डिटेल्स ईमेल पार्सर की हेल्प से Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है waiting for email parser response. तो देखिए ईमेल पार्सर हम करेंगे कॉपी, जाएंगे हमारे आउटलुक के अकाउंट पे। आउटलुक के अकाउंट पे जाने के बाद ऊपर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा सेटिंग्स का, क्लिक करना आपको सेटिंग्स पे, फिर जाना आपको फॉरवर्डिंग पे, क्लिक करना आपको इनेबल फॉरवर्डिंग पे और इसके बाद जो ईमेल एड्रेस आपको मिला है, जो एड्रेस आपको मिला है वो Pabbly Connect पे यही एड्रेस कॉपी करके आपको पेस्ट कर देना है यहाँ पे। अब क्या होगा, जब भी आउटलुक पे कोई नया मेल आपको रिसीव होगा इंस्टेंटली वो मेल फॉरवर्ड हो जाएगा इस पर्टिकुलर एड्रेस पे और उस मेल की सारी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। इसलिए ईमेल पार्सर का यूज मैंने यहाँ पे किया है। अब हम जाएंगे वापस हमारे आउटलुक के अकाउंट पे, क्लिक करूंगा मैं सेव पे और ये जो एड्रेस है इसको मैंने सेटअप कर दिया सक्सेसफुली। अब यहाँ पे आपको प्रोवाइड करना है अपने आउटलुक का पासवर्ड और जैसे आप साइन इन पे क्लिक करेंगे आपका जो ईमेल पार्सर है वो सेटअप हो जाएगा आउटलुक के अकाउंट पे। तो देखिए हमारा एड्रेस सेटअप हो चुका है। अब हम जाएंगे Pabbly Connect पे और देखिए यहाँ पे रिस्पॉन्स का वेट हो रहा है। अब हमको क्या करना है, हमको हमारी मेल आईडी पे, जैसे कि मेरा ये आउटलुक का अकाउंट है, अब जैसे इस पर कोई नया मेल मेरे को रिसीव होगा तो उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो एक टेस्ट सबमिशन हम करके देखते हैं, एक मेल हम खुद को भेजेंगे दूसरी मेल आईडी से, फिर हम चेक करेंगे क्या उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर रहा है नहीं। देखिए एक मेल मैंने पहले से टाइप करके रखा है, ये है हमारी mail ID eight two four at the rate outlook dot com, order confirmation. तो मान लीजिए कोई पर्सन मेरे को ऑर्डर कंफर्मेशन का मैसेज भेज रहा है और इनवॉइस भी उनने यहाँ पे अटैच करके रखी है। तो देखिए इनवॉइस मैं यहाँ पे अटैच कर देता हूँ, जाऊंगा अपने Attachments पे और यहाँ से इनवॉइस कर दूंगा मैं ऐड। अब क्या होगा, जैसे ही कोई पर्सन मेरे को मेल भेजेगा attachment के साथ तो उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर करेगा। तो देखिए एक मेल मैंने पूरा ड्राफ्ट करके रखा है कि इनवॉइस भी अटैच है, ये हमारे ऑर्डर की details, thank you for your trust and business, we look forward to serving you again in the future. ऐसा करके एक पर्सन मेरे को मेल भेज रहा है, क्लिक करूंगा मैं सेंड पे और जो ऑर्डर था उसकी इनवॉइस भी उस पर्सन ने मेरे को मेल में भेजी है। अब देखिए मैंने खुद को एक मेल भेजा है, मैं जाऊंगा आउटलुक के अकाउंट पे और यहाँ पे मैं वेट करूंगा अपने मेल का और जैसे ही यहाँ पे मेरे को मेल रिसीव होगा वही सेम मेल फॉरवर्ड हो जाएगा Pabbly Connect के पास।
तो देखिए यहाँ पे हमको मेल हो चुका है receive, hello, I hope this email finds you well. ये है पूरा वो मेल और ये है वो अटैचमेंट लिंक। इसको हम जैसे ही ओपन करेंगे तो सेम फाइल आपके सामने, आप देखिए इनवॉइस वाली फाइल आपके सामने ओपन हो चुकी है। अब ये फाइल मुझे अपलोड करनी है मेरे OneDrive के फोल्डर में। जो भी फाइल मेरे को रिसीव हो रही है ईमेल Attachment की, यही फाइल मैं अपलोड करना चाहता हूँ OneDrive के फोल्डर में। अभी हम जाएंगे Pabbly Connect पे। सबसे पहले हम चेक करेंगे क्या वहां पे हमको कोई एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है या नहीं। तो देखिए Pabbly Connect के पास एक रिस्पॉन्स आया है। ये थी उस पर्सन की मेल आईडी जिसको मेल मिला है, ये था उस पर्सन का नेम जिनने मेल भेजा था, ये थी उस पर्सन की मेल आईडी जिनने मेल भेजा था, ये था पूरा मेल का subject, order confirmation and invoice. और स्क्रॉल डाउन करते हैं हम नीचे तो देखिए वन बाय वन करके आपको सारी डिटेल्स यहाँ पे मिलती जाएगी। सबसे इंपॉर्टेंट है ईमेल Attachment. तो देखिए ये है वो ईमेल Attachment, जो Attachment वाली फाइल हमको मिली है ये है उसका लिंक। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने सक्सेसफुली ईमेल पार्सर की मदद से माइक्रोसॉफ्ट Outlook को कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब जैसे Outlook पे कोई नया मेल आपको रिसीव होगा, इंस्टेंटली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा ईमेल पार्सर की मदद से। अब सेम फाइल हम अपलोड करना चाहते हैं हमारी एक्शन एप्लीकेशन में, इसका मतलब माइक्रोसॉफ्ट OneDrive पे। यहाँ से मैं चूज करूंगा अपनी एक्शन एप्लीकेशन माइक्रोसॉफ्ट OneDrive और सेम फाइल मैं अपलोड कर दूंगा OneDrive के फोल्डर में। एक्शन इवेंट हमारा होगा अपलोड फाइल। क्लिक करूंगा मैं कनेक्ट पे और अब OneDrive का अकाउंट मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। जाना आपको ऐड न्यू कनेक्शन पे, क्लिक करना है कनेक्ट विद माइक्रोसॉफ्ट OneDrive। इसके बाद आपको एक्सेस प्रोवाइड करनी है Pabbly Connect को माइक्रोसॉफ्ट OneDrive से कनेक्ट करने के लिए। और जैसे आप अलाउ पे क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे, OneDrive का अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। और देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे हो चुका है सक्सेसफुल। इसका मतलब हमारा जो अकाउंट है वो कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। फिर हमको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिस पर हम ये नई फाइल अपलोड करना चाहते हैं। अब देखिए OneDrive का अकाउंट कनेक्ट हुआ Pabbly Connect से, तो जितने भी फोल्डर्स आपने क्रिएट करके रखे हैं वो सब आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। तो देखिए मैंने OneDrive पे एक फोल्डर क्रिएट करा है जिसका नाम है Attachment फाइल्स। ये सेम फोल्डर मैं चूज कर लूंगा Pabbly Connect पे जाके, तो हमारे फोल्डर का नेम है Attachment फाइल्स। यहाँ से मैंने चूज कर लिया अपना फोल्डर। फिर आता है फाइल का नेम। तो जो फाइल आप अपलोड करना चाहते हैं उसका जो नेम है वो भी प्रॉपर एक्सटेंशंस के साथ वो आपको यहाँ पे करना है फिल। फिर आएगा फाइल का यूआरएल, जो फाइल आप अपलोड करना चाहते हैं उसका लिंक। तो सबसे पहले हम फिल करेंगे फाइल का नेम और ये हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला है ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब माइक्रोसॉफ्ट Outlook से, इसी रिस्पॉन्स का यूज मैं यहाँ पे कर लूंगा, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है। जैसे आप इस ब्लैंक फील्ड पर क्लिक करेंगे तो ईमेल पार्सर जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे हम जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था ट्रिगर एप्लीकेशन से वो पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो जो फाइल का डिस्प्ले नेम है, जिस पर्सन ने फाइल भेजी है उसका जो नेम है उसी नेम से मैं फाइल अपलोड करना चाहता हूँ OneDrive के अकाउंट पे। तो देखिए जो डिस्प्ले नेम है इसको मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप और इसके बाद एक प्रॉपर एक्सटेंशन लगा दूंगा, मतलब फाइल का जो फॉर्मेट है डॉट पीडीएफ वो मैं यहाँ पे कर दूंगा टाइप, तभी हमारी फाइल ओपन हो पाएगी। अगर आपकी फाइल इमेज में है तो आप एक्सटेंशन यूज करिएगा डॉट जेपीजी।
फिर आता है फाइल का यूआरएल, तो इसी तरीके से जो फाइल का यूआरएल है मैपिंग की मदद से उसको मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप। तो देखिए ये था मेरी फाइल का यूआरएल। अब जैसे ही मैं save and send test request की बटन पे क्लिक करूंगा, ऑटोमेटिकली OneDrive पे ये सेम फाइल जाके हो जाएगी अपलोड। पर उससे पहले आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि ये मैपिंग का मतलब क्या होता है और इसका यूज मैंने यहाँ पे क्यों किया। तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है क्योंकि जब भी हमारा वर्कफ्लो रन करेगा तो जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है ये ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चेंज। इसका मतलब माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक पे कोई नया मेल आपको रिसीव होगा तो ऑटोमेटिकली ईमेल पार्सर की मदद से सबसे पहले वो मेल Pabbly Connect अपने पास कैप्चर करेगा और जो अटैचमेंट फाइल आपको मिल रही है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आके हो जाएगी अपडेट और जो फाइल का नेम है वो भी अपने आप यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट। इसलिए मैपिंग करना होती जरूरी प्रोसेस, क्योंकि ये जो पूरा डेटा मैंने मैप किया है ये डेटा हमेशा होता रहेगा चेंज, पर जो डेटा मैंने टाइप किया मैनुअली वो डेटा कभी चेंज नहीं होगा, वो डेटा रहेगा हमेशा स्टैटिक। इसलिए मैपिंग करना होती है जरूरी प्रोसेस। अब हम चलते हैं माइक्रोसॉफ्ट OneDrive पे, चलते हैं हमारे फोल्डर पे अटैचमेंट फाइल्स और देखिए एक नई फाइल यहाँ पे आके हुई है अपलोड, इसको हम करते हैं ओपन और देखिए सेम फाइल जो मेरे को मिली थी मेरे माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक के अटैचमेंट पे, वही सेम फाइल यहाँ पे आके हो चुकी है अपलोड मेरे OneDrive के अकाउंट पे। इसका मतलब जो automation हमने बनाया है Pabbly Connect पे इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में वो सही से काम कर रहा है, पर अभी हमको एक स्टेप और यहाँ पे ऐड करनी है। अब देखिए जब भी आउटलुक पे कोई नया मेल आपको रिसीव होगा तो इंस्टेंटली वो मेल की डिटेल्स Pabbly Connect तो अपने पास यहाँ पे कैप्चर करेगा, मतलब हमारा ट्रिगर एप्लीकेशन तो काम करेगा जिसका नाम है ईमेल पार्सर। पर जो फाइल अटैचमेंट के साथ आएगी वही फाइल अपलोड होगी माइक्रोसॉफ्ट OneDrive पे। तो इसके बीच में हम एक और Pabbly का फीचर यूज करेंगे जिसको हम कहते हैं फिल्टर, और फिल्टर की मदद से हम इस automation को, हम इस वर्कफ्लो को इस तरीके से सेटअप करेंगे कि जब कोई अटैचमेंट वाली फाइल आएगी तभी हमारा वर्कफ्लो रन करेगा और वही फाइल अपलोड होगी OneDrive पे जाके। तो यहाँ पे हम यूज करेंगे फिल्टर का, Pabbly का एक फीचर। वापस मैं यहाँ पे यूज करूंगा मैपिंग का, सिलेक्ट रखूंगा लेबल अटैचमेंट वाला। जब कोई अटैचमेंट वाली फाइल एग्जिस्ट करेगी तभी हमारा वर्कफ्लो ये ट्रिगर होगा। तो फिल्टर टाइप हम चूज करेंगे एग्जिस्ट। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा save and send test request की बटन पे तो आप देखेंगे कंडीशन यहाँ पे हमारी ट्रू हो जाएगी, क्योंकि ये जो मेरे को मेल मिला था इसमें हमको एक अटैचमेंट फाइल मिली थी, इसलिए यहाँ पे कंडीशन हमको बता रहा है ट्रू। अगर अटैचमेंट के बिना कोई फाइल आएगी तो हमारा वर्कफ्लो वहीं काम करना बंद कर देगा और हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर नहीं होगा। इसलिए मैंने यहाँ पे यूज किया है Pabbly का एक फीचर। तो आप देख सकते हैं सिंपली थ्री स्टेप में हमने पूरा automation बना दिया है जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। अब जैसे ही आउटलुक पे कोई नया मेल आपको रिसीव होगा अटैचमेंट के साथ तो इंस्टेंटली वो फाइल जाके अपलोड हो जाएगी OneDrive पे। तो ये चेक करते हैं इस automation को हम रियल टाइम में। एक और मेल मैं यहाँ पे करता हूँ ड्राफ्ट, तो देखिए एक मेल मैंने यहाँ पे लिख के रखा है। मान लीजिए मैं कोई कैंडिडेट हूँ और मैं जॉब के लिए अप्लाई कर रहा हूँ किसी कंपनी में, तो मैंने एचआर को एक मेल लिखा है और वो सेम एचआर जो भी फाइल उसको मिल रही है रिज्यूमे वाली वो अपलोड करना चाहते हैं OneDrive के फोल्डर में। तो एक मैंने पूरा मेल ड्राफ्ट किया है और यहाँ पे हम फाइल अपलोड कर देंगे अटैचमेंट की। तो देखिए ये है मेरा रिज्यूमे जो मैंने यहाँ पे कर दिया है ऐड।
अब जैसे मैं सेंड पे क्लिक करूंगा इंस्टेंटली हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा। सबसे पहले आउटलुक पे एक मेल रिसीव होगा सेम पर्सन को और फिर वही फाइल अटैचमेंट वाली जाके अपलोड हो जाएगी OneDrive के फोल्डर में। तो सबसे पहले चलते हैं हम आउटलुक पे, पहले देखते हैं यहाँ पे हमको कोई मेल रिसीव हुआ है या नहीं, तभी हमारा वर्कफ्लो रन करेगा। और देखिए एक नया मेल हमको यहाँ पे रिसीव हुआ है, वही सेम मेल जो मैंने अभी आपके सामने ड्राफ्ट किया था, और ये थी वो file resume of test attachment file, और ये था वो पूरा मेल एचआर को। अब हम डायरेक्टली जाएंगे OneDrive के फोल्डर पे और वहां पे हम चेक करेंगे क्या ये अटैचमेंट फाइल वहां पे जाके अपलोड हुई है या नहीं। तो चलते हैं हमारे OneDrive के फोल्डर पे और देखिए टेस्ट डॉट पी डी एफ के नाम से एक नई फाइल यहाँ पे अपलोड हुई है। जैसे ही मैंने फाइल ओपन करी है तो देखिए सैंपल रिज्यूम हमारे सामने हो चुका है ओपन। इसका मतलब जो automation हमने बनाया है वो सही से काम कर रहा है। सिंपली 3 स्टेप में हमने पूरा automation बनाया है। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.